दोस्तों, भारतीय क्रिकेट टीम श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में क्लीन स्वीप करने के बाद अब वनडे सीरीज में भिड़ने के लिए तैयार है। लेकिन श्रीलंका के खिलाफ वनडे सीरीज से पहले पुराने साथी Gautam Gambhir और Virat Kohli को एक साथ देखा गया। ये तस्वीरें आप देख पा रहे होंगे, ये तस्वीरें बहुत कुछ बयां करती है और बताती है कि आने वाले दिनों में भारतीय टीम का स्वरूप क्या होने वाला है। दरअसल हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आपको पता ही होगा कि Virat Kohli और Gautam Gambhir के रिश्ते कितने खराब हैं, ये किसी से नहीं छिपा हुआ है। आईपीएल में कई मौके पर Virat Kohli और Gautam Gambhir के बीच में एक तीखी बस, एक बड़ी नोकझोंक देखने को मिली है और कई बार झगड़ा तो इतना बढ़ चुका है कि साथी खिलाड़ियों को छुड़ाते हुए देखा गया है। लेकिन एक सत्य ये भी है कि जब वो एक साथ भारतीय टीम में खेल रहे थे तब दोनों के रिश्ते काफी अच्छे थे। भारतीय टीम में शामिल रहकर दोनों को कभी एक बड़ी नोकझोंक, एक तीखी नोकझोंक में शामिल होते हुए नहीं देखा गया है। खैर, चूंकि हम बात Gautam Gambhir की कर रहे थे, Gautam Gambhir जैसे ही कमान संभाले भारतीय टीम के हेड कोच के तौर पर, ऐसे में क्रिकेट एक्सपर्ट का ये कहना था चूंकि Virat Kohli और Gautam Gambhir के रिश्ते अच्छे नहीं हैं, ऐसे में Gautam Gambhir को बड़ी मशक्कत करनी पड़ेगी और कहीं ना कहीं Gautam Gambhir को एक बड़ा प्रयास करना पड़ेगा दोनों के रिश्ते सुधार करने के लिए। लेकिन जिस तरह से तस्वीरें आ रही हैं, दोनों के हंसते हुए चेहरे देखे जा रहे हैं, ये सब कुछ बयां करता है कि फिलहाल भारतीय क्रिकेट के खेमे में कितना खुशनुमा और कितना यूनिटी का माहौल है। यहाँ पे आप साफ देख पा रहे होंगे कि जब दोनों मिलते हैं, बातचीत करते हुए देखे जाते हैं, साथ ही कोहली की बातें सुनकर गंभीर अपनी हंसी भी नहीं रोक पाते हैं। खैर दोस्तों, मुकाबले के बारे में बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि भारत और श्रीलंका के बीच पहला ओडीआई मुकाबला आज यानी कि 2 अगस्त को खेला जाएगा। यह मुकाबला दोपहर ढाई बजे से भारतीय समय अनुसार आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा इस मुकाबले से जुड़ी जो भी अपडेट्स आती है सबसे पहले हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। इस बीच एक बड़ी अपडेट है जो कि हम आपको बता दें, वो ये है कि इस ODI series से पहले श्रीलंका टीम को दो बड़ा झटका लग चुका है। जी हाँ, मथीसा पथिराना और दिलशान मधुशंका वनडे सीरीज से बाहर हो चुके हैं। दोनों ही खिलाड़ी चोटिल हैं और इसी कारण वह भारत के खिलाफ खेलते हुए नहीं दिखाई देंगे। खैर दोस्तों, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपसे लेते हैं विदा। धन्यवाद।